अरे इतरा को रहे बाद उमेदा के सुसू करने का बबबर शेर तो खुले में मूदता है ये एक फिल्म का डायलोग है पर वो लोग जो रोड में, रोड के किसी कोने में, किसी अंधेरी गली में, कही कोने काप्चे में अपने पिचकारी से धार छोड़ते हैं, उनको ये नहीं पता होता है, कि शेर जंगल में रहता है, शेर के पास सुसू करने के लिए टॉयलेट नहीं होता शेर को टॉयलेट मिलता है, वो भी टॉयलेट में जाके सुसू करता और ये कि तुम एक शेर नहीं, एक नॉर्मल इंसान हो, शेर बनने की कोशिश ना करो, चुप चाप टॉयलेट में जाके मूतर वी सरजंट करो इंडिया में पब्लिक को लगता है कि पब्लिक प्लिसिस में सुसू करना नॉर्मल है, लेकिन IPC याने की Indian Penal Code 290 के हिसाब से आपको सुसू करने में 200 रुपे से लेके जादा की भी फाइन लग सकती है अभी पब्लिक बोलेगी कि अगर मैं सुसू को दबाऊंगा तो मुझे स्टोन होगा फिर डॉक्टर के पास जाऊंगा पैसे भरने पड़ेंगे तो क्या करे भाई हम सबको कभी न कभी ऐसे वक्त पे सुसू आई है जब वाश रूम, पब्लिक टॉलेट या घर बहुत ज़्यादा दूर है तो हम बस रास्ते पे ही अपनी धार छोड़ देते हैं बहुत चरह नुकसान हो सकते एक इनसान की यूरीन में पाए जाने वाले बहुत चरह बैक्टेरिया पैटोजन्स और बीमारिया किसी और इनसान को बिमार कर सकती है घातक बीमारिया जैसे की कोलेरा, हैपिटेटिस और गैस्ट्रो इंटेस्टेनल फेलती है बाकी गंदा बास और दूरगन तो आता ही है कोई-कोई area का smell और public toilet का smell almost same ही होता है urine में nitrogen और phosphorus होता है जो कि public places में जमा हो जाता है फिर वो पानी के किसी सुरोत में जाके जमा हो जाता है और nutrient pollution हो जाता है जिससे कि उस पानी के अंदर रहने वाले जीव और जानवरों को बहुत जादा तकलीफ होती है कुछ अच्छे और strict loss निकलने चाहिए जिससे public को public places में सुसु करने से थोड़ा सा डर लगे इन जनरल public में awareness spread होनी चीए यह सब तो ठीक है swimming pool में सुसु कर सकते है क्या यह topic अगले वीडियो के लिए रखते है अगर आपको अलग नजरीए से दुनिया देखनी है तो बन जाओ बड़ा crazy और इदर दुर्धान मत मारूबैश